हाय एवरीवन, अब हम लोग बात करने वाले हैं कि React Native के अंदर ref कैसे यूज कर सकते हैं। देखो ref वैसे तो React JS का फीचर है, React Native का फीचर नहीं है, बट हमें पता है कि React Native के अंदर भी हम लोग इंटरनली React JS ही यूज करते हैं। सो ref को आप लोग React Native के अंदर भी यूज कर सकते हो, React JS के अंदर भी यूज कर सकते हो, क्लास कंपोनेंट भी यूज कर सकते हो, फंक्शनल कंपोनेंट में कहीं पे भी यूज कर सकते हो। बट इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि ref इंटरव्यूज के अंदर बहुत ज्यादा पूछा जाता है, साथ ही साथ ये प्रोजेक्ट में भी डेफिनेटली कहीं ना कहीं यूज आ सकता है, राइट। सो सबसे पहले मैं आपको ये बताऊंगा ref होता क्या है, कैसे इसको यूज कर सकते हैं। जो सबसे ज्यादा पूछा जाता क्वेश्चन है ना ref के साथ में, वो पूछा जाता है कि ref के साथ आप फोकस कैसे करवा सकते हो किसी इनपुट फील्ड के साथ में, वो मैं आपको बताऊंगा। उसके साथ में आपको ये भी बताऊंगा कि स्टाइल वगैरह कैसे चेंज कर सकते हैं ref के साथ में। उसके अलावा आ, आपके लिए भी एक छोटा सा क्वेश्चन रहेगा, आप मुझे ये बताओ कि ref के साथ में हम लोग किसी एक इनपुट फील्ड की वैल्यू कैसे चेंज कर सकते हैं, राइट। सो इंटरव्यू के लिए तीन चार चीजें हैं जो ref के ऊपर बेस्ड है। पहली चीज ref होता क्या है, ये फोकस कैसे कर सकते हैं ref के साथ में, वो वैल्यू कैसे चेंज कर सकते हैं, ये मुझे आप बताओगे। सो स्टार्ट करते हैं कोड के साथ में। सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, एक नॉर्मल सा इनपुट फील्ड बनाते हैं, ठीक है। ये वाला लाइन हटा देता हूँ, मुझे इसकी जरूरत नहीं लग रही है अभी के लिए। सो मैं यहाँ पे टेक्स्ट इनपुट लेता हूँ एक React Native से, और इसके अंदर डालता हूँ प्लेस होल्डर एंटर नेम, ठीक है। हम लोगों ने डाल दिया। आप चाहो तो इसके जैसी एक और प्रॉपर्टी भी ले सकते हो जिसके अंदर आप कर सकते हो एंटर पासवर्ड, ठीक है। दो मैं इसलिए ले रहा हूं ताकि आप फोकस वगैरह अच्छे से करवा पाओ। ये क्या दिक्कत है भाई, पासवर्ड में बारी बारी स्पेलिंग क्यों गलत कर रहा हूं। अब ठीक है। नाउ मैं एक इनपुट फील्ड नाम से एक टेक्स्ट ले लेता हूं, इनपुट नाम से ले लेता हूं। मुझे पता है कि आप लोगों को ये स्टाइल शीट वगैरह के बारे में पता होगा, मैं ऑलरेडी बहुत सारी वीडियोस के अंदर बता चुका हूँ। सो, सबसे पहले मैं क्या करूंगा, यहाँ पे बॉर्डर कलर करूंगा। बॉर्डर कलर लेट से मैं कर देता हूँ यहाँ पे स्काई ब्लू, आप कोई भी कलर कर सकते हो। बॉर्डर विथ कर देते हैं हम लोग, लेट से टू पिक्सल, सिंगल पिक्सल भी रखोगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है। थोड़ा मार्जिन भी दे देता हूँ मैं इनमें, लेट से मार्जिन दे देता हूँ मैं यहाँ पे टेन पिक्सल, ठीक है। और अब हम लोग क्या करते हैं, इन दोनों के ऊपर इसको मैं अप्लाई कर देता हूँ। स्टाइल लिखूंगा, स्टाइल के बाद में सिंपली लिखना है आपको स्टाइल्स डॉट इनपुट, और सेम चीज आप दूसरे वाले बॉक्स के ऊपर भी कर दोगे। ये हम लोगों ने दो बेसिक इनपुट बॉक्स ले लिए जो हमें काफी अच्छे दिख रहे हैं। एक बटन भी ले सकते हैं हम लोग, ताकि जो भी हमें एक्शन परफॉर्म करवाना हो वो हम लोग उस बटन की हेल्प से करवा सकते हैं। और ये मैं React Native से निकालना चाहता हूँ, React Native बटन से नहीं। सो, मैं यहाँ पे लिखूंगा बटन, ठीक है। इसके बाद में मैं यहाँ पे इसका टाइटल दे सकता हूँ, टाइटल में लिख देता हूँ मैं अपडेट इनपुट, ठीक है। टाइप बहुत कर रहा हूँ, लगता है दो लैपटॉप यूज करने लग गया इसलिए थोड़ा सा कीवर्ड में डिफरेंस है, राइट। ये आपका बटन भी हो गया, परफेक्ट, कोई दिक्कत नहीं है। अब मैं चाहता हूँ कि ref के साथ में ना मैं एक स्पेसिफिक, जैसे मैं इस बटन पे क्लिक करूं, मान लो मेरा फोकस है पासवर्ड के ऊपर, ठीक है, और जैसे मैं इसके ऊपर क्लिक करूं अपडेट उनके ऊपर, जो फोकस है मेरा वो नेम के ऊपर आ जाए। वो कैसे कर सकते हैं हम लोग? सिंपल सी चीज है, हमें ref के साथ करना पड़ेगा। अब ref है क्या ये भी हमें समझना पड़ेगा। देखो ref एक कंपोनेंट का रेफरेंस होता है, उसके अंदर कंपोनेंट की सारी प्रॉपर्टीज होती हैं, जैसे कि आ, उसकी डोम प्रॉपर्टीज भी कह सकते हो आप, उसकी सारी सारी डोम प्रॉपर्टीज होती हैं जिसके अंदर आपका उसका स्टाइल, वैल्यू, उसके फंक्शंस, जो भी प्रॉपर्टी आप चेंज करना चाहते हो, जिसमें मैनिपुलेशन करना चाहते हो, ref के जैसे कर सकते हो। जैसे कि नॉर्मल एक, अगर हम लोग नॉर्मल वेबसाइट बनाते हैं तो उसके अंदर करते हैं ना गेट डॉक्यूमेंट बाय आईडी, और जो एक रेफरेंस मिलता है पूरे डॉक्यूमेंट का, उसके अंदर उसका target, value, inner text, node वगैरह सब कुछ होता है। सेम इसी तरीके से ref के साथ में हम लोग पूरी उस फील्ड को एक्सेस कर सकते हैं, एक एक चीज, एक एक प्रॉपर्टी, एक एक एट्रीब्यूट उसका एक्सेस कर सकते हैं, ठीक है। अब हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले इसको यूज करना सीखते हैं, कैसे यूज करना है। जैसा मैंने आपको बताया कि ये प्रॉपर्टी है रिएक्ट की, तो हमें React Native से तो निकालनी नहीं है ये, हम लोग किससे निकालेंगे, रिएक्ट से। तो उसको फंक्शनल कंपोनेंट के अंदर जस्ट सिंपली लिखेंगे यूज ref, एक आ, ये हुक होता है, ठीक है। अब इसके बाद में मैं क्या करता हूँ, जब हम लोगों ने हुक बना लिया तो मैं इसका इसको एक कांस्टेंट में स्टोर करवा लेता हूँ। जैसे मैंने आप लिख दिया इसका नाम इनपुट, आप कुछ भी लिख सकते हो, यूज ref. तो अब इसके अंदर एक यूज ref वाला एक हुक बन गया मेरा, इसके अंदर इसकी सारी सारी प्रॉपर्टी यूज ref वाला फंक्शनलिटी इसके अंदर आ गई। इसको मैं क्या करता हूँ, कहीं पे भी यूज कर सकता हूँ। लेट्स से कि मैं इसको यूज करना चाहता हूँ पहले इनपुट बॉक्स पे, बटन पे, जिस मर्जी के साथ यूज कर लूँ, उसका रेफरेंस मुझे मिलना स्टार्ट हो जाएगा। मैं चाहता हूँ जो मेरा फर्स्ट इनपुट बॉक्स है ना, उसकी मैं वैल्यूज को एक्सेस करूँ, उसकी सारी प्रॉपर्टीज एंड एट्रीब्यूट को एक्सेस करूँ। तो मैं यहाँ पे लिखूंगा सिंपली ref, और इसके अंदर जो ये ref का मैंने नाम रखा था ना, ये मैं इसके अंदर डाल दूंगा, ठीक है। अब क्या होगा, इस इनपुट बॉक्स है ना, जो ये इनपुट मैंने कांस्टेंट लिया, इसके अंदर इस इनपुट बॉक्स की सारी की सारी प्रॉपर्टीज एट्रीब्यूट होंगे, बिकॉज हमने इन दोनों को बाइंड कर दिया। इस इनपुट को मैंने इस इनपुट टेक्स्ट के साथ में बाइंड कर दिया। इनपुट मैंने नाम इसलिए रखा, अगर आप चाहो तो इसका नाम डेटा रखोगे, इन्फो रखोगे तो वो भी चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। बस मैंने इसके लिए अभी के लिए इनपुट रख दिया। अब मैं इसको प्रॉपर्टीज को चेंज करवाने के लिए एक बटन प्रेस कर दूंगा, बटन प्रेस के ऊपर तो कुछ ना कुछ चेंज करवा पाएंगे, राइट। तो मैं इसका यहाँ पे नाम रख लेता हूँ अपडेट इनपुट, ये नाम से एक फंक्शन बना लूंगा मैं, ठीक है। मैं लेट्स एक फंक्शन बनाता हूँ कॉन्स्ट अपडेट बटन, और इसके ऊपर आप चाहो तो एक कुछ वॉर्न करवा सकते हो कि ये प्रॉपरली कॉल हो रहा है कि नहीं हो रहा है। मैं यहाँ पे देता हूँ कॉल, ठीक है, फंक्शन कॉल हो जाएगा, इससे मुझे पता चल जाएगा। तो एक बार चेक कर लेते हैं फंक्शन कॉल हो रहा है कि नहीं हो रहा, राइट। Step By Step चलते हैं। जैसे मैंने इस पर क्लिक करा तो कॉल ये परफेक्टली कॉल हो रहा है। अब मैं क्या करता हूँ, देखो मैं फोकस रख रहा हूँ सेकंड वाले इनपुट बॉक्स के अंदर, ठीक है, सेकंड वाले के इनपुट बॉक्स के अंदर मैंने रख लिया। और यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, क्या नाम था इसका, इनपुट डॉट करंट, करंट का मतलब वो करंट एलिमेंट डॉट फोकस, ठीक है, इस तरीके से इसका फोकस दूंगा मैं। और जैसे मैं इसका फोकस दूंगा इस तरीके से, और ये बटन होगा तो इस रेफरेंस के ऊपर, इसका रेफरेंस कहाँ है, फर्स्ट वाले इनपुट बॉक्स में, उसके यहाँ पे रेफरेंस आएगा। अभी देखो सेकंड वाले के अंदर है ना इसका रेफरेंस, सेकंड के अंदर ब्लिंक कर रहा है, इसके ऊपर फोकस है। जैसे ही मैं इसको प्रेस करता हूँ तो प्रेस करने के बाद में कहाँ पे आगे देखो इसका फोकस आ गया अपने आप फर्स्ट वाले पे। फिर से चेक करता हूँ, देखो ये मैंने नीचे करा, अपने आप ऊपर चला गया ना, उसके अंदर फोकस चला गया इसका। परफेक्ट। फोकस के साथ साथ आप और कोई भी वैल्यू प्रॉपर्टी जो भी चेंज करना चाहते हो वो कर सकते हो। मैं आपको एक बार के लिए स्टाइल चेंज करके दिखा देता हूँ थोड़ी सी। तो मैं यहाँ पे लिखूंगा इनपुट, इस ref का नाम, उसके बाद में करंट, यानी कि हम लोग उसी प्रॉपर्टी की बात कर रहे हैं, डॉट सेट नेटिव प्रॉप्स, ठीक है। और उसके बाद में जो भी आप चेंज करना चाहते हो, जैसे कि मैं इसका फॉन्ट साइज चेंज करना चाहता हूँ, फॉन्ट साइज मैं इसका करना चाहता हूँ 24, ठीक है, थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं हम लोग। सो अब मैं जैसे इस पे प्रेस करता हूँ, आप देख सकते हो इसका फॉन्ट साइज बड़ा हो गया, ठीक है। सेकंड सेकंड वाले पे अभी के लिए मैं इसको एक बार रिफ्रेश करूँ, तो रिफ्रेश अभी हो नहीं पाएगा बिकॉज इनके अंदर फोकस है। तो मैं क्या करता हूँ, जैसे कि सेकंड वाले के ऊपर था अभी ये, जैसे अपडेट करता हूँ तो फर्स्ट वाले के ऊपर फोकस है और नेम्स का पहले से ये फॉन्ट साइज का पहले ही बड़ा हो चुका है। सेम इसी तरीके से कलर वलर चेंज करना चाहते हो वो भी कर सकते हो। जैसे कि मैं कर देता हूँ यहाँ पे कलर रेड कर देता हूँ, ठीक है। और अब अभी कुछ नहीं हुआ बिकॉज मैंने कुछ बटन प्रेस नहीं करा। जैसे ही मैं अपडेट इनपुट पे क्लिक करता हूँ तो इसका जो कलर है वो चेंज हो गया। मुझे पता कैसे चलेगा कलर चेंज हो गया, सी हेलो। अगर मैं इसका कर देता हूँ यहाँ पे ग्रीन, ठीक है, और मैं कुछ यहाँ पे वैल्यू इसके अंदर पहले ही पड़ी है, इस पर जब अपडेट कर रहा हूँ अपडेट इनपुट, ये वैल्यू खाली हो गई इसकी बिकॉज ref चेंज हो गया उसका। और जैसे मैं यहाँ पे लिखता हूँ अब ये ग्रीन कलर के अंदर मुझे दिख रहा है। तो इस तरीके से आप स्टाइल चेंज कर सकते हो, कोई भी background colour, font size, border वगैरह जो भी आपको चेंज करना है वो चेंज कर सकते हो, राइट। बस आपके लिए क्वेश्चन है कि ये मुझे बताओ वैल्यू कैसे चेंज कर सकते हो। एक और क्वेश्चन जो इंटरव्यूज के अंदर पूछा जाता है कि क्या हमें स्टेट यूज करनी चाहिए इन स्टाइल वगैरह को चेंज करने के लिए या हमें ref यूज करना चाहिए। आंसर इज, अगर चीजें स्टाइल के साथ पॉसिबल है, स्टेट के साथ पॉसिबल है, वेरिएबल्स के साथ में पॉसिबल है, तो पहले वो करो। Ref should be the last thing, सबसे लास्ट यूज वाली चीज होनी चाहिए बिकॉज ये डायरेक्टली डोम को मैनिपुलेट करता है। और रिएक्ट के अंदर, React Native के अंदर लोग वर्चुअल डोम भी यूज कर रहे हैं, तो डोम मैनिपुलेशन अच्छा नहीं होता है, Alright, that's all for this part. और मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज़ आप video को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, कुछ आप फीडबैक देना चाहते हो, रिव्यू देना चाहते हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ। और ये मेरा पेटीएम डोनेशन नंबर है। Thank you guys.